Hello friends, Lattu Arya fashion designer में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं फिर से आपको एक बेबी कैप लाई हूँ जो हम reversible बनाएंगे। दोनों तरफ से इस टोपी को हम यूज कर सकते हैं और इसमें भी मैंने अलग तरीके से मैं इस टोपी को बना रही हूँ। तो ये साइज न्यू बोर्न के लिए है, आप इसको बड़ों के लिए भी इसी तरह से बना सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, इसके लिए मैंने अगेन फुल लेन का फैब्रिक लिया हुआ है। टू पीसेस मैंने इसके लिए हुए हैं क्योंकि reversible हम इसको बनाएंगे तो टू पीस मैंने इसके लिए हुए हैं। आप चाहे तो देखिए अलग अलग डिफरेंट कलर भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं। अब इसकी मैं लंबाई बता दूं आपको, दो पीस हैं ये। लंबाई इनकी रखी है देखिए मैंने फोर्टीन इंच और इनकी जो चौड़ाई है वो रखी है मैंने, ये देखिए वो रखी है मैंने यहाँ पर साढ़े सात इंच रखनी है हमने। अगर वैसे पौने आठ मेरी यहाँ पर आ गई है, बट आप सात साढ़े सात इंच इसको रख सकते हो। तो आप देखिए अब हमने क्या करना, तो देखिए राइट साइड हमारी दोनों की अंदर की तरफ को है और रॉन्ग साइड इसकी बाहर की तरफ को है। सबसे पहले हम इसको एक फोल्ड करेंगे, देखिए इस तरह से, ये देखिए ये हो गई हमारी फोर लेयर इसकी, ये देखिए फोर लेयर हमारी हो गई इसकी। अब इस तरह से हमने इसको रखना है अपनी तरफ को, ऑन फोल्ड साइड हमारी अपनी तरफ को रहेगी। तो अब देखिए क्या करना है। अब यहां से हमने एक कॉर्नर से, जहां पे देखिए कॉर्नर बन रहा है, यहां से इस तरह से हमने इंची टेप को रखना है। एक इंच हमने यहां पर निशान लगाना है, वन इंच पे एक निशान लगाएंगे, एक तरफ यहां पर लगाया एक कॉर्नर में। अब दूसरे कॉर्नर में भी वैसे ही वन इंच पे हमने निशान लगाना है। सेम देखिए इंची टेप आपको इसी तरह से रखना है, यहाँ भी वन इंच पे रखेंगे, अब यहां भी वन इंच पे रखेंगे, इधर भी देखिए यहां भी हमने वन इंच पे इसी सेम इसी तरह से रखना है। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से मिलाना है, ऐसे हमने गोलाई में इसको मिलाना है। यहाँ पर हमें वन इंच की मार्किंग देने की जरूरत नहीं है। देखिए यहां से इस तरह से गोलाई देंगे इसको, ये हमने यहां पर मिला लिया। अब यहां से भी सेम वैसे ही गोलाई देनी है इस तरह से, और इसको देखिए यहां पर हमने जो वन इंच लिया है आगे को, वहां पर हमने इसको मिला देना है। ये देखिए इस तरह से यहां से हमने इसको गुलाई दी और यहां तक, यहां पर हमें गुलाई देने की जरूरत नहीं है, यहां से इधर तक हमने इसको गोलाई में मिला लिया। तो अब हमने सेम ऐसे ही इसको कट कर लेना है, जैसे हमने इसकी गोलाई दी वैसे ही हमने इसको कट कर लेना है। दोनों पीस को एज it is हमने इसको कट कर लेना है।
तो अब देखिए cutting हमने कर ली है। अब हमने सेम इसको सिलाई भी इसी तरह से लगाना है, पर सबसे पहले हम जो अंदर वाला एक पीस है उसको अलग कर लेंगे। ये देखिए इसको हम अलग कर लेंगे। एक पीस हमने यहाँ पर अलग कर लेना है। सिर्फ एक पीस को हमने यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ, अलग अलग हमने दोनों की stitching करनी है। इस तरह से हम stitching करेंगे। यहाँ से हम इसकी stitching करना स्टार्ट करेंगे आधा इंच मार्जिन रखते हुए, और यहाँ तक हमने इसको सिलाई लगा लेनी है। सेम हमने दूसरे पीस की भी इसी तरह से सिलाई लगानी है। इसको भी हमने अलग अलग हमने इन दोनों की सिलाई करनी है। जैसे हमने देखिए इसकी भी हमने यहाँ से सिलाई करनी है यहाँ तक। अब दूसरा पीस भी हमने इसी तरह से स्टिच कर लेना है। सो अब देखिए यहाँ पर हमने अपने दोनों पीस स्टिच कर लिए हैं। अब हमने क्या करना है, अब यहाँ पर ध्यान से देखिए हमारे पास ये दो पीस हैं टोपी के, दोनों देखिए ये इसकी यहाँ पर देखिए ये जो बड़े वाली साइड है ये खुली मुंह की तरफ आएगी और ये हमारा नीचे गर्दन की तरफ को आएगा।
अब
तो अब देखिए करना क्या है, अब इसको एक टोपी को इस तरह से खोलेंगे, ये देखिए इस तरह से खोलना है और इसकी जो राइट साइड है ध्यान आपने रखना है कि जो ये देखिए ऊपर की तरफ को आना चाहिए, जो मुंह है हमारा जहां पर हमारा सिर आएगा देखिए वो इसी तरफ को आना चाहिए। इस तरह से हम रखेंगे, इसको खोलेंगे और इसके सेंटर से सेंटर हमने बिल्कुल मिलाना है। ये देखिए इस तरह से हम सेंटर से सेंटर मिलाएंगे। रॉन्ग साइड देखिए बाहर की तरफ को है और राइट साइड दोनों की अंदर की तरफ को है। तो अब हमने इसको यहां पर सिलाई लगानी है। यहां से हम इसको सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे, यहां से स्टिच करेंगे इसको एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर तक, दोनों को हम यहां पर ज्वाइन कर देंगे। तो इस तरह से खोलेंगे और इसको सिलाई लगा लेंगे। तो आप देखिए सिलाई हमारी यहाँ पर लग चुकी है। धागे को हम कट कर लेंगे। अब हमने इसको देखिए इस तरह से खोलना है, राइट साइड की तरफ को इसको टर्न करेंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरह से हमारी टोपी ये फिर दिखेगी।
अब देखिए इस तरह से हमारी टोपी आएगी। फिर ये देखिए कुछ इस तरह से फिर हमारी टोपी ये दिखेगी आपको। यहाँ पर आपको टोपी दिखना स्टार्ट हो गई होगी। ये हमारा मुंह की तरफ आएगा और यहाँ पर अब हम डोरी लगाएंगे, साथ में मार्जिन को भी छुपाएंगे। तो डोरी लगाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पर ये एक पट्टी काटी हुई है। इसकी जो लंबाई है वो कितनी रखनी है हमने, आपको ये वाली लंबाई मेजर कर लेनी है। जितनी देखिए आपकी ये वाली लंबाई है, इस तरह से पकड़ना है और इस लंबाई को आपको नाप लेना है। जितनी ये लंबाई है उससे आपको 10 या 12 इंच ज्यादा रखनी है। वो किस लिए, वो हमारी डोरियां भी इसके साथ आएंगी उसके लिए। यहाँ पर हमारी दो डोरियां भी 5 या 6 6 इंचेस की आएंगी, तो वो हम एक में ही इंक्लूड कर देंगे। ठीक है, टोटल ये आपको मेजर करना है, उसके बाद 10 इंच या 12 इंच आपको एक्स्ट्रा रखना है। अब उसके बाद इसकी जो चौड़ाई है वो हमने 2 इंचेस रखनी है या 1.5 इंच भी आप इसकी चौड़ाई रख सकते हो। ये देखिए मैंने यहाँ पर 2 इंच रखी हुई है। अब उसके बाद हम इस पट्टी का सेंटर निकालेंगे। पट्टी को इस तरह से करेंगे देखिए, और इसका सेंटर हमने निकाल लेना है। यहाँ पर हम इसका सेंटर निकाल लेंगे और सेंटर से इसको एक नॉच लगाएंगे। सेंटर पर हमने एक नॉच लगा लिया। अब उसके बाद हमने क्या करना है, इस टोपी को देखिए reversible दोनों तरफ से हम यूज करेंगे, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। अब जो नीचे वाली साइड है जहां पर देखिए हमारा ये सेंटर है, वहां पर हमने इसको इस तरह से रखना है। इस तरह से रखेंगे, जो सेंटर पर नॉच लगाया है उसको हमने इस तरह से रखना है। सेंटर से सेंटर मिलाना है, टोपी का सेंटर और पट्टी का सेंटर। अब सेंटर से हमने यहां से देखिए आधा इंच मार्जिन रखते हुए एक तरफ को सिलाई लगानी है, फिर सेंटर से ही हमने दूसरी तरफ को भी सिलाई लगा लेनी है। यहां से हमने दूसरी तरफ को भी सिलाई लगा लेनी है। दोनों तरफ हमने इसी तरह से सिलाई लगा लेनी है। तो पहले आप इसको ज्वाइन कर लीजिए, ये देखिए इस तरह से रखेंगे। तो अब देखिए यहाँ पर मैंने इसको जोड़ लिया है, ये देखिए हमने इसको जोड़ लिया है। अब उसके बाद हमने क्या करना है, इसको देखिए हम बाहर की तरफ को यूं खोलेंगे। तो अब देखिए इसको हमने बाहर की तरफ को खोल लेना है इस तरह से, और अब हमने इसको फोल्ड करना है। तो किस तरह से करेंगे, सबसे पहले हम यहां से इसको स्टार्ट करेंगे, जो इसका कॉर्नर है वहां से हम एक फोल्ड इस तरह से करेंगे, फिर एक फोल्ड इधर से करेंगे, एक फोल्ड दूसरी तरफ से करेंगे सेंटर पे, और फिर इसको सेंटर पे ले आएंगे। सारे मार्जिन को हमने सेंटर पे ले आना है। अब इस तरह से हमने इसको फोल्ड करना है। देखिए इस तरह से आएगा हमारा आगे डोरियों पे। आप चाहे तो आगे यहाँ पर एक फ्लावर भी लगा सकते हो। अब देखिए इस तरह से करेंगे। अब ये जो मार्जिन है उसे हम दबाते हुए इस तरह से सिलाई लगाएंगे। इसके ऊपर हमने सिलाई लगाते जाना है। दूसरे कॉर्नर तक हमने इसको इसी तरह से स्टिच करना है।
सो फाइनली देखिए इस तरह से हमने डोरियां भी अटैच कर ली है और इस तरह से हमने सिंपल सी reversible केप कैप तैयार कर ली है। ये देखिए दोनों तरफ से हम इसको यूज कर सकते हैं। ये देखिए reversible cap ही बनी है, दोनों तरफ से आप इसको यूज कर सकते हो। कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो प्लीज एक कमेंट करके जरूर बताइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।